Hello guys, welcome back to my channel Simplified Study Official. तो गाइस आज की वीडियो में हम करने वाले हैं Bcom फोर्थ सेम की Advance Accounting की बुक से topic and chapter valuation of share. तो गाइस आज की वीडियो में हम देखेंगे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट थ्योरी क्वेश्चंस होते हैं वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स के, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे, किस तरीके से उसे अटैम्प्ट करना है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं वो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और गाइज अगर चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड बेल आइकन को ज़रूर दबा देना एंड वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कर देना एंड अपने फ्रेंड्स तक शेयर कर देना। तो guys without wasting our time let's start the video. सबसे पहले हम चैप्टर करने वाले हैं वैल्यूएशन ऑफ शेयर, ठीक है। वैल्यूएशन ऑफ शेयर करने से पहले सबसे पहले इसका हम मीनिंग जानेंगे। पहला क्वेश्चन आपका बन के आता है, शॉर्ट में आता है, what do you mean by valuation of share, ठीक है। वैल्यूएशन ऑफ शेयर क्या होता है? Valuation of share is the process of ascertaining the value of company share. मतलब वैल्यूएशन ऑफ शेयर एक ऐसा प्रोसेस है जिससे हम कंपनी के शेयर की वैल्यू कितनी है, एक शेयर की वैल्यू कितनी है वो हम पता करते हैं। अब जो स्टॉक एक्सचेंज है वो मेन सोर्स है जिससे हम वैल्यू ऑफ शेयर निकाल सकते हैं। बट स्टॉक एक्सचेंज में क्या होता है, जो प्राइजेज होते हैं वो हम किससे डिटरमाइन करते हैं, डिमांड और सप्लाई से, ठीक है। पर उसमें हम फंडामेंटल फैक्टर्स जैसे कि net assets, earning capacity, yields नहीं लेते। इससे क्या होता है, जो प्राइजेज होते हैं वो असली पिक्चर नहीं दिखा रहे होते हैं कंपनी की। इसलिए हम क्या करते हैं, वैल्यूएशन ऑफ शेयर करते हैं। वो इसलिए करते हैं क्योंकि उसमें हम क्या क्या लेते हैं, एसेट, एसेट्स लेते हैं, अर्निंग कैपेसिटी लेते हैं, जिससे हमें, अ, नेट वैल्यू है, जो वैल्यू है शेयर्स की, ट्रू वैल्यू पता चल जाती है। तो इसी को हम कहते हैं वैल्यूएशन ऑफ शेयर, ठीक है गाइज। तो हमारा ये फर्स्ट क्वेश्चन हो गया जो शॉर्ट में आपको आ सकता है, what do you mean by valuation of share. मतलब इससे आपको चैप्टर का मीनिंग क्लियर हो गया होगा कि चैप्टर में क्या चीज़ होने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइज हमारा बनता है, explain the circumstances under which the valuation of share is essential, what are the factors affecting the valuation of share, ठीक है। ये 2001 में आया है। एंड सेकंड क्वेश्चन हमारा बनता है, explain the factors which influence the valuation of share, 2006 में आया है ये। एंड नेक्स्ट इसी क्वेश्चन को मतलब डिफरेंट डिफरेंट तरह फ्रेम किया हुआ है। थर्ड क्वेश्चन इसका बनता है, state the circumstances under which valuation of share is essential. तो हमें नीड बतानी है इस तीनों क्वेश्चन में क्या क्या ज़रूरत है, क्यों ज़रूरत है हमें वैल्यूएशन ऑफ शेयर की। पहला, अगर हम किसी भी शेयर को परचेज कर रहे हैं या सेल कर रहे हैं प्राइवेट कंपनी में, तब हमें वैल्यूएशन ऑफ शेयर की नीड पड़ती है। अगर हम परचेज कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं अनक्वेटेड शेयर्स को, ठीक है। थर्ड आ जाएगा when scheme of amalgamation and absorption is formulated, मतलब जब कंपनी अमलगामेट हो रही है, किसी और कंपनी के साथ मर्ज हो रही है, ठीक है, या कंपनी एब्जॉर्ब हो रही है, उस समय हम करते हैं। जब एक, एक कंपनी दूसरी कंपनी के हम मेजोरिटी ऑफ शेयर्स खरीद लेते हैं, मेजोरिटी ऑफ शेयर्स क्या होता है, 50 या 51% हमने उस कंपनी के शेयर्स खरीद लिए, तब हम वैल्यूएशन करते हैं। अगर हम प्रेफरेंस शेयर और डिबेंचर को कन्वर्ट करते हैं इक्विटी शेयर में, तब हम करते हैं, ठीक है। तो ये हमारे क्या आ जाती हैं, ये हमारी नीड्स आ जाती हैं, मतलब किस किस तरीके से या क्यों हमें वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो ये आपके सामने कुछ पॉइंट्स हैं, आप देख सकते हैं, मैंने आपको अभी पढ़ा दिए हैं। अब इसमें फाइव पॉइंट्स अगर लिख के आ रहे हो, शॉर्ट आ रहा है, अगर शॉर्ट क्वेश्चन आ रहा है तो आप इस क्वेश्चन के मतलब फाइव नीड्स आप लिख सकते हो अगर शॉर्ट है। बट अगर लॉन्ग है तो आपको ज़्यादा पॉइंट्स लिखने पड़ेंगे, इसको इलेबोरेट करना पड़ेगा। पहले आप मीनिंग बता दोगे वैल्यूएशन ऑफ शेयर का, देन आप क्या करोगे, need for valuation of share, अगर फिफ्टीन मार्क्स में ये क्वेश्चन आ रहा है तो, ठीक है गाइस। तो अगर फिफ्टीन में आएगा, सिंपल सी बात है, आपको पहले डेफिनेशन देनी है, मतलब जो मैंने ऊपर आपको एक क्वेश्चन पढ़ाया ना, what do you mean by valuation of share, वो आपको लिख देना है। उसके बाद नीड लिख देना है, और उसके बाद जो मैं आगे आपको मेथड्स कराऊंगी वो आप लिख दोगे, ठीक है। अगर वैसे ये क्वेश्चन आया तो शॉर्ट में आपको यही आएगा, what do you mean by valuation of share, और उसके बाद नीड लिख देना है, ठीक है। तो नीड के हमने अभी सिक्स पॉइंट पढ़े हैं। नेक्स्ट आ जाता है जब हम वैल्यू करते हैं एसेट्स ऑफ फाइनेंस और ट्रस्ट कंपनी, किसी कंपनी के एसेट्स को हम वैल्यू करते हैं कि इस कंपनी के कितने एसेट्स हैं, उस समय भी हम वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स करते हैं, ठीक है। तो ये आपके मैंने आपको टेन पॉइंट बता दिया। अगर आपको कोर्ट की फ़ी पे करनी है तभी आप वैल्यूएशन ऑफ शेयर करते हो, मतलब ये आपके टेन पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए हैं, आपको जो ईजी लग रहे हैं इनमें से आप फाइव पॉइंट्स कर लेना, दैट्स वेल एंड इनफ, चाहे लॉन्ग है चाहे शॉर्ट है, क्योंकि हम लॉन्ग में अकेली नीड थोड़ा ना लिखेंगे, मेथड्स भी तो लिखेंगे। और उसके बाद इसी क्वेश्चन में आप लिख सकते हो factors affecting the value valuation of share, कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिसके वैल्यूएशन ऑफ शेयर इफेक्ट होती है। पहला मेथड आज, अ, मतलब पहला फैक्टर हमारा आ जाता है नेचर ऑफ कंपनीज बिजनेस, किस तरह का नेचर है कंपनी का, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा डिविडेंड पॉलिसी क्या है कंपनी की, क्या परसेंटेज देती है डिविडेंड का, वो उसने पास्ट, उस कंपनी ने पास्ट में कितना परसेंट डिविडेंड दिया, सपोज कर लो टेन परसेंट डिविडेंड उन्होंने दिया। थर्ड फैक्टर आ जाएगा demand and supply of company share. अब जो कंपनी है हमारी, कंपनी के जो शेयर की कितनी डिमांड है, अब इतनी डिमांड है और क्या उतनी सप्लाई है या नहीं है, डिमांड ज़्यादा है सप्लाई कम है, या सप्लाई ज़्यादा है डिमांड कम है, ठीक है। मतलब ये चीज़ हम देख लेंगे, कंपनी के शेयर की डिमांड एंड सप्लाई देख लेंगे। फोर्थ पॉइंट हमारा आ जाएगा गवर्नमेंट की क्या क्या पॉलिसीज़ हैं, ठीक है। गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ क्या क्या हैं in relation to companies business, ठीक है। कंपनी के बिजनेस को लेकर गवर्नमेंट की क्या क्या पॉलिसीज़ है, आप देखते हो कि आए दिन गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ चेंज होती रहती हैं किसी कंपनी को लेकर, बिजनेस को लेकर, ठीक है, एसएमई को लेकर, ठीक है। तो गवर्नमेंट की पॉलिसी भी काफ़ी इफेक्ट डालती है हमारा वैल्यूएशन ऑफ शेयर के वक्त, ठीक है। तो ये हमने देखा डिमांड भी, डिमांड एंड सप्लाई भी डालती है, डिविडेंड पॉलिसी कंपनी की क्या है और नेचर ऑफ बिजनेस क्या है। तो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। तो गाइस नेक्स्ट पॉइंट इसमें आ जाएगा कि पास्ट की परफॉर्मेंस क्या है कंपनी की, वो भी वैल्यूएशन ऑफ शेयर में इफेक्ट डालती है। फ्यूचर ग्रोथ के क्या प्रोस्पेक्ट बनाए हैं कंपनी ने, मैनेजमेंट कैसा है कंपनी का, फाइनेंशियल रेशो जैसे करंट रेशो, डेट रेशो, ठीक है, इक्विटी रेशो, ये कैसे हैं, मतलब किस अकॉर्डिंग है। उसके बाद रिजर्व्स कितने हैं कंपनी के पास, ठीक है, प्रोस्पेक्टस, बोनस या राइट शेयर्स इशू का कितना है, ठीक है, कंपनी की इनकम यील्डिंग कैपेसिटी कितनी है, नेट एसेट्स कंपनी की कितने हैं, इकोनॉमिक कंडीशन कितनी है, ठीक है। ये सारे जो फैक्टर्स हैं ये आपको मैंने फोर्टीन टू फिफ्टीन पॉइंट्स दे दिए हैं। इसमें आप देख लेना जो आपको इजी लग रहे हैं। टेन तो कहीं सब इसमें करके जाओ, क्योंकि फैक्टर्स तो बताओगे ना, क्योंकि अगर आप फोर्टीन या फिफ्टीन पढ़ोगे तभी आपके माइंड में टेन टू ट्वेल्व रहने वाले हैं ना याद। सबसे पहले मैंने आपको बताया, अगर मान लो इस चैप्टर का पूरा लॉन्ग क्वेश्चन आया ना, मतलब मान लो पंद्रह नंबर में आपको पूछा गया what do you mean by valuation of shares, valuation of share explain it. अगर इस तरीके से क्वेश्चन आ रहा है पंद्रह मार्क्स में, तो सबसे पहले जो मैंने वीडियो के स्टार्ट में मीनिंग पढ़ाया वो लिखो, उसके बाद नीड लिखो वैल्यूएशन ऑफ शेयर की, उसके बाद जो मैंने अभी आपको ये क्या कराया है फैक्टर्स कराया ना मैं भी आपको, उसके बाद आपको लिखना है फैक्टर्स लिखने हैं वैल्यूएशन ऑफ शेयर के क्या क्या फैक्टर्स हैं। मैंने आपको फोर्टीन पॉइंट्स यहाँ पे थर्टीन ही आ रहे हैं, थर्टीन पॉइंट्स हैं, टेन टू ट्वेल्व लिखा हो, वेल एंड इनफ। उसके बाद अभी मैं आपको ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी आ रहा है वो मैं अभी आपको कराती हूँ, वीडियो एंड तक एंड तक देखना। एंड इसमें मैं अभी आपको कराने वाली हूँ मेथड्स क्या क्या हैं वैल्यूएशन ऑफ शेयर के, वो कराऊंगी। Intrinsic value of share method है वो भी लिखाना, ठीक है। मतलब जितना मैं इस वीडियो में करा रही हूँ ना, अगर फिफ्टीन मार्क्स का आपको क्वेश्चन आया तो आप ये जितना मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, चाहे इसका स्क्रीनशॉट मार लेना या फिर मैं आपको जो नोट्स अगर आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगी या कमेंट में दे दूँगी, आप वहाँ जाके भी पढ़ सकते हो, नहीं तो आप इसके स्क्रीनशॉट मार लेना। अगर यही जो नोट्स मैं आपको जिससे पढ़ा रही हूँ वही आप अगर फिफ्टीन मार्क्स में लिखाते हो ना तो आपके बहुत अच्छे नंबर आ जाएंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं अभी आपको बात कर रही थी। पहला आ जाएगा, देखो ये तीन चार तरीके से आया क्वेश्चन। पहला आ जाएगा explain the earning method for calculating the valuation of share और value of share of a company and also discuss its suitability, 2003 में आया है। Briefly explain the method of valuation of share, ये आया है 2001 और 2007 में। Write a note on yield method of valuation of share, ये आपको आया है 2012 और 2016 में। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन आपको आया है write short note on fair value method of valuation of share. ये क्वेश्चन जो आपको आया है ये आपको आया है 2008 में, सितंबर में आया है 2008 में। मतलब ये देख लो क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है, फोर टू फाइव टाइम्स ये आ चुका है, ठीक है क्वेश्चन। तो मतलब अगर फुल आपको क्वेश्चन इस तरीके से आया तो ये मेथड्स लिखाना है, अगर आपको वैल्यूएशन ऑफ शेयर का पूछा होगा पंद्रह नंबर में जो मैंने आपको अभी बताया, आपको उस तरीके से लिखाना है। तो सबसे पहले देखते हैं, सबसे पहले आपको क्या लिखना है, मीनिंग लिखना है वैल्यूएशन ऑफ शेयर का, ये मैं आपको पहले ही वीडियो में बता चुकी हूँ। उसके बाद आपको नीड्स लिखने हैं, फैक्टर्स आते हैं तो लिख दो, वेल एंड गुड, नहीं आते तो कोई बात नहीं।
उसके बाद लिखेंगे methods of valuation of share. पहला मेथड आ जाता है नेट एसेट मेथड और इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड और नेट वर्थ मेथड। इसके तीन नाम है, कोई भी एक लिखाओ। Under this method the value of share is arrived by dividing the net assets of the business by number of equity share. अब इस मेथड में गाइस क्या होता है, इस मेथड में वैल्यूएशन वैल्यू ऑफ एक, एक शेयर की वैल्यू किस तरीके से निकाली जाती है। सबसे पहले जो नेट एसेट होते हैं ना कंपनी के या बिजनेस के, उसे डिवाइड किया जाता है नंबर ऑफ इक्विटी शेयर। मान लो इसका एग्जांपल ले लो, मान लो एक कंपनी के जो नेट एसेट्स हैं वो है टेन लाख, ठीक है, कितने हैं टेन लाख, और number of equity share, number of equity share कितने हैं हंड्रेड। तो आप क्या करोगे, टेन लाख को हंड्रेड से डिवाइड कर दोगे तो आपका पर शेयर की वैल्यू जो है वो क्या आ जाएगी, आ जाएगी। इस तरीके से आप कैलकुलेट करोगे किस, ये कौन सा मेथड है, नेट एसेट मेथड। इसके आपको जो नाम है, आपको नाम क्या याद रखना है, नेट एसेट मेथड। अगर आप ये नाम याद रखोगे आपको याद रह जाएगा कि नेट एसेट्स की वैल्यू को क्या करना है, हमें डिवाइड करना है नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से, हमारा क्या आ जाएगा, एक पर शेयर की वैल्यू हमारी आ जाएगी। ठीक है गाइस, तो जब हम value of share, value of net asset को कैलकुलेट करेंगे, सबसे पहले हमें अंडरस्टैंड करना होगा कि कौन से नॉन ट्रेडिंग एसेट्स होते हैं। इसमें जो नॉन ट्रेडिंग एसेट्स होते हैं जैसे कि इन्वेस्टमेंट, ठीक है, वो क्या होते हैं, सबसे पहले हमें पता होगा नॉन ट्रेडिंग एसेट्स इसमें क्या होते हैं, इन्वेस्टमेंट होती है, आपको ये याद रखना, ठीक है। अगर यहाँ पे हमें प्रेफरेंस शेयर गिवन होते हैं तो preference share capital should be deduct होगी हमारी, ठीक है। अगर हमें प्रेफरेंस शेयर क्वेश्चन में दिया होता है वो क्या होगी, डिडक्ट होगी। अगर हम नेट एसेट निकालेंगे ना तो उसमें हम प्रेफरेंस शेयर क्या करेंगे, कैपिटल को क्या करेंगे, डिडक्ट करेंगे नेट एसेट से, ठीक है। फिर वही जो बैलेंस है, मतलब जो बैलेंस बचेगा उसे हम क्या डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से, ठीक है। तो अब देख लो यहाँ पे आपको ये परफॉर्मा दिया गया net asset method of valuation of share. इसमें एसेट्स एट मार्केट वैल्यू आपको goodwill, land and building, plant, furniture, ठीक है, स्टॉक, डेटर, इसमें आपको सारे जो एसेट्स हैं उसे प्लस कर देना है। और अगर प्रेफरेंस शेयर आपको दिए गए हैं या नॉन ट्रेडिंग एसेट्स के दिए गए हैं उसे आप क्या करोगे, डिडक्ट कर दोगे। और उसके बाद जो बचेगा उसको आप किससे डिवाइड करोगे, किससे डिवाइड करोगे, आप उसको डिवाइड करोगे नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स के साथ, और जो आपका आंसर आएगा वो पर शेयर की वैल्यू आएगी, वो आपका वैल्यूएशन ऑफ शेयर आप कर लोगे, आपका एक शेयर की वैल्यू क्या आ जाएगी, आपके सामने आ जाएगी। तो गाइज जो इसका फॉर्मूला बनता है वो बनता है value, value per equity share is equal to amount available for equity share holder, जो आपका नेट एसेट्स आएंगे, divide by number of equity share. इसके मेरिट्स क्या हैं वो आप एक बार रीड कर लो। Valuation of share is calculated by taking into consideration, इसमें हम net realisation value of assets की लेते हैं। दस जो ये मेथड है ये काफ़ी यूजफुल है अगर कंपनी लिक्विडेट हो रही है तो, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है ये मेथड ऑल्सो अंडरटेक करता है प्रेजेंट वैल्यू ऑफ गुडविल को लेता है, जो काफ़ी क्योंकि जो गुडविल होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एसेट होता है कंपनी का। थर्ड आ जाता है जो मेथड है, ये यूजली एक्सेप्ट किया जाता है टैक्सेशन अथॉरिटी के थ्रू, ठीक है। उसके बाद डीमेरिट्स क्या आ जाते हैं, इसकी मेन डिफिकल्टी है वैल्यूएशन ऑफ शेयर की, जिससे हम एस्टिमेट कर पाएँ मार्केट वैल्यू ऑफ एसेट्स को। ये मेथड है जो वो सुटेबल नहीं है अगर कोई कंपनी ग्रो कर रही हो। और ये मेथड ऑल्सो टेक कंट्री, ये क्या करता है, कंसिडरेशन लेता है टेंजिबल और इनटेंजिबल एसेट्स को, जैसे गुडविल, बट प्रैक्टिकली ये डिफिकल्ट होता है कि हम एस्टिमेट कर सके ट्रू वैल्यू ऑफ गुडविल। तो गाइस नेक्स्ट मेथड आपका आ जाता है यील्ड मेथड और अर्निंग कैपेसिटी वैल्यूएशन मेथड। इस मेथड में क्या होता है, जो वैल्यू, वैल्यू ऑफ शेयर होता है वो हम किससे निकालते हैं, इसमें हम एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न को नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न के साथ क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं। उससे हम क्या करते हैं, एक पर शेयर की वैल्यू को हम निकालते हैं, ठीक है। अगर, अगर क्या कहते हैं, एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न ज़्यादा होगा नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न से, तो जो हमारी पेड अप वैल्यू है शेयर की वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, जिससे and the resulting figure is called marketable market value of share. मतलब अगर हमारी एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न ज़्यादा होगी नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न से, तो हमारी जो पेड अप वैल्यू है वो इंक्रीज हो जाएगी, और इस फिगर को हम क्या कहते हैं, मार्केट वैल्यू ऑफ शेयर। अब इसमें आपको स्टेप्स बताए गए हैं किस तरीके से आप वैल्यू ऑफ शेयर को कैलकुलेट करोगे। सबसे पहले आपको एक्सपेक्टेड प्रॉफिट कैलकुलेट करना है इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए। सबसे पहले आप एक्सपेक्टेड प्रॉफिट आपके पास आ जाएगा, उसमें आप लेस करोगे taxable amount, transfer to reserve, transfer to debenture, redemption fund, preference share, और जो बैलेंस आएगा वो आपका क्या आ जाएगा, इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए बैलेंस क्या होगा, अवेलेबल होगा। उसके बाद गाइस हमें कैलकुलेट करना होगा एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न। वो आप कैसे कैलकुलेट करोगे, एक्सपेक्टेड जो profit for equity share holder जो हमने ऊपर निकाला उसको डिवाइड करोगे paid up equity share capital से into hundred. Next third step आपका होगा, आप क्या करोगे, मार्केट वैल्यू ऑफ शेयर को निकालोगे। आपको ये फॉर्मूला लगाना है वैल्यू ऑफ शेयर निकालने के लिए, एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न जो आपने ऊपर निकाला into normal rate of return, आपको क्वेश्चन में भी गिवन हो सकता है, into paid up value, into paid up value per share. ठीक है गाइस, तो ये आपका आ जाता है सेकंड मेथड। अब चलते हैं नेक्स्ट थर्ड मेथड की तरफ। तो गाइज ये हमारा मेथड आ जाता है जिसका नेम है फेयर वैल्यू मेथड। इस मेथड में आपको वैल्यू ऑफ इक्विटी शेयर की किस तरीके से निकालनी है, इसमें आपको स्टेप्स बताए हुए हैं। पहला स्टेप आ जाता है, इसमें आप वैल्यू ऑफ शेयर को कैसे निकालोगे, according to net asset method. जैसे फर्स्ट में हमने किया था नेट एसेट मेथड से एक वैल्यू निकाल लोगे, value of share. Next second step आ जाएगा, calculate the value of share according to yield method. मतलब सबसे पहले आपको क्या करना है, वैल्यू ऑफ शेयर निकालनी है, जो हमने फर्स्ट मेथड किया था नेट एसेट मेथड के हिसाब से, वो आपके पास एक वैल्यू आ जाएगी। सेकंड आपको यील्ड मेथड से एक निकालना है। उसके बाद गाइस क्या करना है, found out the average of value assetting in step one two. मतलब पहले आप नेट एसेट से जो मेथड से शेयर की वैल्यू निकालोगे उसको ऐड करोगे यील्ड मेथड से निकाले हुए शेयर की वैल्यू से अपॉन टू, मतलब उसकी क्या करोगे, एवरेज निकाल लोगे, ठीक है। जो वैल्यू आई आपकी दोनों मेथड के, जो आपकी वैल्यू आई शेयर्स को, मतलब दोनों सबसे पहले आपने नेट एसेट मेथड से एक वैल्यू निकाली है शेयर की, उसके बाद यील्ड मेथड से निकाली, उसको आप डिवाइड कर दोगे, मतलब फर्स्ट वाले नेट एसेट मेथड से निकाली हुई वैल्यू को प्लस करोगे यील्ड मेथड से वैल्यू निकाली हुई एसेट्स को अपॉन टू, मतलब दोनों वैल्यू का एवरेज निकाल लोगे, वो आपका आंसर आ जाएगा फेयर वैल्यू मेथड के अकॉर्डिंग वैल्यू ऑफ शेयर की, ठीक है गाइस। तो मतलब इसमें आपको क्या करना है, दोनों वैल्यू से आपको वैल्यू निकालनी है, मतलब दोनों मेथड से, जो हमने ऊपर दो मेथड किए ना, पहला हमने किया नेट एसेट मेथड और दूसरा किया यील्ड मेथड, दोनों मेथड से आपको क्या करना है, वैल्यू निकाल लेनी है शेयर की, उसके बाद दोनों वैल्यू को ऐड करके डिवाइड कर देना है टू से। फॉर एग्जांपल मान लो इंट्रिंस, मान लो आपकी नेट एसेट मेथड से आपकी वैल्यू आ रही है शेयर की टू और यील्ड मेथड से आपकी वैल्यू आ रही है four, two plus four is equal to आपका क्या आ जाएगा सिक्स, सिक्स को डिवाइड कर दोगे टू से, मतलब उसकी एवरेज निकालोगे कितना आ जाएगा थ्री, थ्री आपकी होगी value of share under fair value method. तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही, होप्स हो आपको गाइस वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दो एंड इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड बेल आइकन ज़रूर दबाना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए मेरी हर वीडियो को। So guys thanks for watching this video, meet you soon in the next video with the next topic. Thanks for watching this video guys and make sure to like and subscribe our channel and watch more videos shown here.